सबसे पहले जो computer है उसमें patient की जो details है वो inter करेंगे inter करने के बाद में arrow पे green arrow पे जाएंगे फिर जो head दिख रहा है क्योंकि हमें जो skull lateral है उसका x-ray करना है head के अंदर सबसे पहले आप देखेंगे skull AP है और इसके just आगे skull lateral है क्लिक करने के बाद में हम green arrow पे क्लिक करेंगे और इसके बाद में console पे जाता है console पे patient की size select करते हैं तो medium type का patient जाएं तो medium पे inter फिर patient के कौन से part का x-ray करना है तो में skull का करना है और AP लेना है lateral तो lateral लेना है फिर जो x-ray machine होती है वो उसको 200 अमें पे select करना LVD light on करनी है यह R-10 की case seat है क्योंकि जब हम skull का x-ray करते हैं तो R-10 की case seat इनफ होती है इस तरीके से जो position is skull lateral की वो बनाते हैं जिस side में patient की कुछ भी problem हो side case seat के touch में रखते हैं इसके बाद में expose मारते हैं इसको siya reader के अंदर दालते हैं और फिल जो x-ray image है हमें यह image आगी मजे ले रहा है तुरको सब पता है यह होता है आपको दाना उसको में आयता है